नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। Bihar सहित पूरे देश में बढ़ते महंगाई को लेकर तमाम विपक्षी दल एक सुर से महंगाई पर मोदी सरकार पर हमला बोल रहे हैं। अब इसी क्रम में लालू प्रसाद यादव ने Twitter के माध्यम से सरकार पर हमला बोला। उन्होंने लिखा, डबल पावर के दम पर डबल इंजन सरकार द्वारा Bihar के सभी जिलों में पेट्रोल सौ रुपये पार करने की हार्दिक बधाई। वहीं उन्होंने इस बधाई के माध्यम से केंद्र सरकार और Bihar सरकार दोनों को घेरने का प्रयास किया है। हालांकि विपक्ष अभी तक सरकार को घेरने में नाकाम रही है, क्योंकि विपक्ष के पास सरकार को घेरने के लिए मुद्दा नहीं है। उनके पास ऐसे मुद्दे नहीं आ पा रहे हैं जो सरकार को घेरा जाए। लेकिन अगर हम बात करें तो Bihar में मुद्दों की भरमार है। Bihar में इतनी सारी मुद्दाएं हैं जिस पर अगर सही से विपक्ष काम करे तो अधिक मात्रा में नीतीश कुमार पर प्रेशर बनाया जा सकता है। लालू यादव ने इस बधाई के माध्यम से विपक्ष को एक नया मुद्दा दे दिया है कि सरकार को किस तरीके से घेरना है। अगर हम बात करें तो कल कांग्रेस की भी प्रेस वार्ता हुई जिसमें दिल्ली से कई गणमान्य नेता आए हुए थे। उन्होंने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि महंगाई, बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है जितने पिछले कई सालों में कभी नहीं बढ़ा था। जब कांग्रेस की सरकार थी तो यही बीजेपी बीजेपी वाले लोग कांग्रेस की सरकार पर हल्ला बोल रहे थे, सड़क तक उतर रहे थे, लेकिन अब इस महंगाई पर वो चुप हैं। जिस तरीके से देश में बेरोजगारी बढ़ रही है, खाद्य पदार्थ के दाम बढ़ रहे हैं, रसोई गैस के दाम बढ़ रहे हैं, तेल के दाम बढ़ रहे हैं, इन सभी तमाम मुद्दों पर उन्होंने जोरदार हमला बोला है। अब लालू यादव के इस ट्वीट ने Bihar सहित देश के उन तमाम नेताओं को एक मुद्दा दे दिया है जो सरकार के ऊपर चुपचाप बैठे हुए थे, यानी विपक्ष का रोल उनका जो है वो अदा नहीं कर पा रहे थे। लालू यादव के इस ट्वीट के माध्यम से नीतीश कुमार और केंद्र सरकार दोनों पर हमला बोला है। वहीं अगर हम बात करें तो महंगाई के खिलाफ पप्पू यादव की पार्टी जाप ने भी प्रदर्शन किया था। पिछले दिनों आपने देखा था कि किस तरीके से पटना में बैनर भी लगाए गए थे जिसमें बधाई दिया गया था मोदी सरकार को पेट्रोल, डीजल और खाद्य पदार्थ की मांगों को लेकर। उसमें दर्शाया गया था कि किस तरीके से पेट्रोल डीजल सौ के पार हो चुका है, खाद्य पदार्थ खाने की तेलों के दाम 200 से अधिक बढ़ चुके हैं, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, जो रसोई गैस के दाम है, रसोई गैस की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इन तमाम मुद्दों को लेकर विपक्ष लगातार सरकार को घेर रहे हैं, लेकिन लालू यादव के इस ट्वीट के बाद ऐसा लग रहा है कि विपक्ष अब नींद से जागेगी और इन तमाम मुद्दों पर जनता के जनता के साथ कदम से कदम मिलाकर उनके इस मुहिम में सहयोग करेगी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।